Hi everyone, this is Veronica. आज का टॉपिक हमारा डिस्कशन का है first country to ban all known vulture toxic drugs. तो पहला ऐसा कौन सा देश है जिन्होंने ऐसे सभी ड्रग्स को बैन कर दिया है जिससे Vultures मर रहे थे। तो अगर आपने पहले भी vulture एक्शन प्लान के बारे में सुना हो कि इंडिया में भी डाइक्लोफेनाक को बैन किया गया था, ये सब हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। और ये जो ड्रग बैन किया गया है इस बार ये है कीटोप्रोफेन। तो ये क्या न्यूज़ है इसको डिटेल में हम देखते हैं। अगर आपका कोई भी डाउट हो आप मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर, टेलीग्राम, कहीं पे भी। पीडीएफ जो है वो आपको सिर्फ और सिर्फ मेरे टेलीग्राम चैनल पे ही मिलेगा। अब ये सवाल नॉर्मली आ सकता है आपको Prelims में भी कि कौन सा देश है जिसने पेन किलर कीटोप्रोफेन जो है उसको बैन किया है। तो आंसर अगर आपको मालूम है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, हम इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे मैं आपको एक और ड्रग के बारे में बता रही थी, डाइक्लोफेनाक, जो कि Vultures के लिए काफ़ी टॉक्सिक था, खतरनाक था। और अगर इनफैक्ट Vultures को बहुत स्मॉल डोजेज में भी इसका एक्सपोजर हो रहा था तो उनका किडनी फेलियर हो रहा था और Vultures जो हैं वो मर रहे थे। क्योंकि ये ड्रग से टॉक्सिसिटी Vultures को कैसे हो रही थी कि बहुत ज़्यादा यूरिक एसिड जो है वो उनके ब्लड में एक्यूमुलेट हो रहा था, क्रिस्टलाइज हो रहा था उनके इंटरनल ऑर्गन्स के आगे पीछे, जिसको विसरल गाउट बोलते हैं। और इस कंडीशन की वजह से Vultures जो हैं उनकी जो स्पीशीज़ है, उनका जो नंबर है, पॉपुलेशन नंबर, वो बहुत तेज़ी से नीचे गिर रहा था। अब आज हम किस कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहे हैं, तो देखिए इसका आंसर आपको मिल गया कि कौन से देश ने बैन किया है कीटोप्रोफेन को, वो है Bangladesh. तो Bangladesh ने कीटोप्रोफेन जो ड्रग है ये एक पेन किलर है जो कि बहुत ही वाइडली यूज़ होता है कैटल को ट्रीट करने के लिए। अगर काउज वगैरह होती हैं उनमें कुछ प्रॉब्लम हो जाती है, उनको दर्द होता है, तो उसको ट्रीट करने के लिए ये पेन किलर जो है कीटोप्रोफेन ये यूज़ किया जाता है। और Bangladesh कीटोप्रोफेन को बैन करके पहला ऐसा देश बन गया है जिसने अ, कोई भी ड्रग्स जो कि Vultures को लेकर टॉक्सिक हो सकते हैं, जिनसे Vultures की जान जा सकती है, उनको बैन कर दिया है। और ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ, इससे पहले वेटनरी डाइक्लोफेनाक बैन भी हुआ था और ऑलमोस्ट इस बात को अब दस साल हो चुके हैं। तो ये एक बहुत ही कंजर्वेशनिस्ट और एनवायरमेंटलिस्ट और एनिमल, अ, प्रोटेक्शनिस्ट के बारे, अ, के लिए ये बहुत अच्छी न्यूज़ है, एक लैंडमार्क मूव है कि जो बाकी की पॉपुलेशन है, क्योंकि काफ़ी थ्रेटन, अ, हो गई थी Vultures की पॉपुलेशन, उनके, उनके कंजर्वेशन प्लान के लिए ये एक अच्छी खबर है। और एक्सपर्ट्स का मानना है कि अब Vultures जैसे बाकी, अ, इनकी आबादी कौन से देशों में ज़्यादा पाई जाती है, इंडिया हो गया, पाकिस्तान हो गया, नेपाल, कंबोडिया, इनको भी इस तरह के स्टेप्स लेने चाहिए अपनी जो vulture की पॉपुलेशंस हैं उनको बचाने के लिए। अकॉर्डिंग टू सेव, देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको मैं स्टार कर रही हूँ, इसका फुल फॉर्म आपका आना चाहिए, saving Asia's vultures from extinction. Okay, तो सेव के अकॉर्डिंग कीटोप्रोफेन जो है ये एक एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग है, अ, जो कि वेटनरी डॉक्टर्स Bangladesh में यूज़ करते थे और इसको बैन करके एक बहुत ही सिग्निफिकेंट चेंज ये लोग लाए हैं और जितनी भी कंपनीज़ हैं जो इसको बनाती हैं अब वो इसका जो प्रोडक्शन है उसको रोकेंगी और ऑल्टरनेटिव ड्रग्स प्लान करेंगी, इनके फॉर्मुलेशंस जो हैं उसको थोड़ा चेंज करेंगी और सेफ ऑल्टरनेटिव ड्रग लेके आएंगी। जैसे ऑल्टरनेटिव ड्रग क्या है इसमें, मेलोक्सिकैम। ओके, मेलोक्सिकैम जैसे भी आप इसको प्रोनाउंस कर सकते हैं। अब, अ, एन एस ए आई डी क्या होता है, non steroidal anti inflammatory drugs, जैसे कि डाइक्लोफेनाक था, कीटोप्रोफेन है, इनसे Vultures को बहुत ज़्यादा थ्रेट है पूरे के पूरे साउथ एशिया में और in fact including India, Bangladesh also. ये जो ड्रग्स हैं, अगर हम पीछे देखें जो वाइट रम्प्ड Vultures हैं, बहुत सारी स्पीशीज़, अराउंड नाइन स्पीशीज़ इनकी इंडिया में पाई जाती हैं Vultures की, तो इसमें से वाइट रम्प्ड vulture जो हैं in region, south Asian region में अगर हम बात करेंगे तो इनका पॉपुलेशन बहुत तेज़ी से गिरा है, 99.9%। अब ये जो एन एस ए आई डीज़ हैं, देखिए ये पूरा, अ, प्रॉब्लम कहाँ से शुरू हो, शुरू होता है, जब वेटनरी डॉक्टर्स जो हैं ये ड्रग कैटल को देते हैं। किसी की सपोज काउ लाइव स्टॉक जो है वो बीमार हो जाता है, उसको वेटनरी डॉक्टर के पास लिया, ले आया जाता है, लिया जाता है, तो उसको वेटनरी डॉक्टर्स ये ड्रग्स देते हैं। अब सपोज एक कैटल बीमार हुई, एक काउ जो है वो बीमार हुई, उसको कीटोप्रोफेन दिया गया, लेकिन थोड़े दिनों में ये काउ या फिर ये बफलो ये मर जाती है। ये मर जाती है तो क्या होगा, उसकी बॉडी को Vultures खाएंगे और अगर Vultures उस पर फीड करते हैं, जिस गाय को या भैंस को आपने कीटोप्रोफेन से ट्रीट किया हो, तो वो vulture भी मर जाता है क्योंकि उसको गाउट हो जाता है। जैसे मैंने क्या बताया आपको, यूरिक एसिड उसके ब्लड में एक्यूमुलेट होता है, क्रिस्टलाइज हो जाता है उसके इंटरनल ऑर्गन्स के आगे पीछे और उसका किडनी फेलियर हो जाता है। तो ये सबसे बड़ा रीज़न था जिस वजह से Vultures की डेथ हो रही थी। अब देखिए पहली बार कीटोप्रोफेन भी, पहले तो डाइक्लोफेनाक को बैन किया गया, कीटोप्रोफेन भी टॉक्सिक है Vultures के लिए। ये कब पता चला? ऑलमोस्ट दस साल पहले ये भी पता चल गया था। ये स्टडीज़ जो हैं, ट्रायल्स जो हैं साउथ अफ्रीका में हुए। और पहले क्या किया गया, Bangladesh ने, अ, फर्स्ट लोकलाइज्ड बैन्स किए, या जहाँ पे Vultures का पॉपुलेशन ज़्यादा था उन एरिया में कीटोप्रोफेन को बैन कर दिया।
लेकिन उन्होंने देखा कि उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। ये जो लोकलाइज्ड बैन थे ये vulture सेफ जोन्स में किए गए 2017 में। ऑलमोस्ट वन थर्ड जो देश का एक तिहाई हिस्सा है उसमें कीटोप्रोफेन को बैन किया गया। लेकिन कुछ सर्वेज हुए जिन्होंने बताया कि बैन के बावजूद भी ये ड्रग जो है वो बिक रहा है, इससे कोई ज़्यादा फ़ायदा नहीं हो रहा। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक स्क्रीनशॉट मैंने डाला है vulture conservation पे, मैंने ऑलरेडी एक डिटेल्ड वीडियो बना रखा है और अराउंड 27 मिनट्स का, causes and consequences of decline in vulture population. तो जो चीज़ें हमारे आज के लेक्चर में मिस होंगी या जिनकी ज़रूरत नहीं है Current Affairs के हिसाब से, आप उसको इस लेक्चर में कवर कर सकते हैं, क्योंकि आज हम vulture डाइक्लोफेनाक ड्रग की बात नहीं कर रहे, कीटोप्रोफेन। तो ये जो लेक्चर है इसमें ये एडिशन है आज का लेक्चर, क्योंकि अब कीटोप्रोफेन को भी आ, Bangladesh ने बैन किया है। एनीवे anyway, आगे चलते हैं। अब जैसे मैंने आपको बताया कि Bangladesh ने लोकलाइज्ड बैन किए, कुछ एरियाज़ में बैन किए, लेकिन वो इतना इफेक्टिव नहीं था, क्योंकि बैन्स और अवेयरनेस कैंपेन्स कैंपेन्स के बाद भी बाद भी अंडर कवर फार्मेसी सर्वेस होते हैं कि बताया नहीं जाता कि ये सर्वे क्यों हो रहा है और छुप छुपा के सर्वेस किए जाते हैं। तो उसमें पता चला कि 62% ये जो ड्रग है ये अभी भी यूज़ हो रहा है, यानी 62% वेटनरी ड्रग सप्लायर्स, जो लोग ड्रग्स बेचते हैं, जो फार्मेसीज बेचती हैं वेटनरी ड्रग्स, उसमें से 62% ऐसी हैं जो अभी भी कीटोप्रोफेन को बैन के बावजूद भी बेच रही हैं, and that's only a 10% reduction from earlier. तो सेव के अकॉर्डिंग इसको बैन करने के बावजूद भी कुछ खास असर नहीं पड़ा। So it has been difficult to control drug supply. अगर आप जैसे इंडिया है, सपोज आप वहाँ पे कुछ स्टेट्स में कोई चीज़ बैन कर देते हैं, लेकिन तो भी स्मगल हो ही जाएगा। तो यही चीज़ Bangladesh में भी हो रही थी कि बाकी जगह पे तो लीगली अवेलेबल था, इसलिए वो स्मगल हो रहा था। इसलिए Bangladesh को अब ज़रूरी लगा कि पूरे देश में ही कीटोप्रोफेन को बैन कर देना चाहिए। तो इनफैक्ट जो गवर्नमेंट है इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल, Bangladesh की, तो इससे पहले डाइक्लोफेनाक सबने बैन किया दस साल पहले, तो अब इन लोगों, इन कंट्रीज़ को भी, इंडिया को भी इस तरह के स्टेप्स लेने चाहिए, सर्वेस कंडक्ट करने चाहिए। लेकिन फिर भी जो ये देश हैं Bangladesh के सिवाय इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल, काफ़ी स्लो हैं इन चीज़ों को इम्प्लीमेंट करने में। इनफैक्ट अभी एक और ड्रग है जैसे एक्लोफेनाक है, ये भी एक प्रो ड्रग है डाइक्लोफेनाक का, इससे भी Vultures को नुकसान होता है, ये भी vulture टॉक्सिक डाइक्लोफेनाक बनाता है काउस के मेटाबॉलिज्म के बाद, तो ये भी बैन होना चाहिए। तो इस तरह के ड्रग्स को हमको आइडेंटिफाई करना चाहिए जो Vultures के लिए हानिकारक हैं।
अब तब से हम Vultures की बात करें, vultures conservation की बात करें, आप सोच रहे होंगे कि Vultures इतने इंपॉर्टेंट क्यों है कि हम उनके पीछे ड्रग्स को बैन करें। तो यहाँ पे ये जानते हैं, देखिए vulture जो है ये एक नेचुरल स्क्वेंजर है, ये इन्वायरमेंट को क्लीन करता है। जो विलेज के लोग हैं, विलेजर्स जो हैं, वो इन पे रिलाई करते हैं कि जब किसी के कैटल मर जाती है, जैसे स्पेशली अगर हम इंडिया की भी बात करें और यहाँ पे, अ, लोग काव को पूजते हैं, क्योंकि बहुत जगह पे आप देखेंगे बीफ वगैरह खाया जाता है, इंडिया में नहीं खाया जाता, तो लोग कैटल के कैरकेसेस जो डेड बॉडीज़ होते हैं उनको जंगल में छोड़ देते हैं डिस्पोज ऑफ होने के लिए, तो Vultures उन पे फीड करते हैं। तो एनीवे सिर्फ लाइव स्टॉक की बात नहीं है, जंगल में जो एनिमल्स, अ, फॉरेस्ट में वाइल्ड एनिमल्स की, अ, मरते रहते हैं, तो इन्वायरमेंट क्लीन कैसे होता है, यही नेचुरल स्केवेंजर्स जो हैं उसको क्लीन करते हैं। तो इसलिए इनका बहुत इम्पॉर्टेंस है आपकी पूरी फूड चेन में, इन्वायरमेंट को क्लीन रखने में। और अगर Vultures नहीं होंगे तो काफ़ी प्रॉब्लम हो सकती है, काफ़ी कंटामिनेशन आप कह सकते हैं वाटर बॉडीज़ में, सॉइल में, डेड बॉडीज़, डेड, अ, एनिमल्स की वजह से हो सकती है, क्योंकि अगर Vultures उन पर फीड नहीं करेंगे। लेकिन अगर हम साउथ एशिया में देखें तो Vultures की population almost brink of extinction पे आ गई, इतनी तेज़ी से इनका जो नंबर है वो कम हुआ। तो ये यहाँ पे देखिए population of 3 of the 9 Indian species of vultures, 9 total species India में पाए जाते हैं, उनमें से जो 3 हैं वाइट रम्प्ड की मैंने आपको एग्जांपल दी, लॉन्ग बिल्ड और स्लेंडर बिल्ड, ये 90% इनकी पॉपुलेशन आप मान लीजिए मिड नाइन्टीज़ में कम हो गई। और अब ये जो बर्ड्स हैं क्रिटिकली एंडेंजर्ड लिस्ट किए गए हैं IUCN द्वारा, ये हाईएस्ट थ्रेट कैटेगरी है एक्सटिंक्शन से पहले। देखिए और जो कंट्रीज इस केस में स्टेप ले रही हैं, ओमान है, ये भी पहली कंट्री है अरेबियन पेनिनसुला की जिसने वेटनरी यूज़ जो है डाइक्लोफेनाक का उसको बंद किया। इंडिया में स्पेशली अगर आप पारसीज का ट्रेडिशन जानते हों तो वहाँ पे डेड बॉडीज़ को इसी तरह से टावर पे छोड़ दिया जाता है, टावर ऑफ साइलेंस पे छोड़ दिया जाता है, अ, कि Vultures उस वहाँ पे फीड करेंगे। तो ट्रेडिशनल भी इन चीज़ों में प्रॉब्लम आने लगी क्योंकि Vultures का जो नंबर है वो कम हो गया, और बाकी इन्वायरमेंटल रीजंस तो मैंने आपको दिए ही हैं। तो अब आपको यहाँ पे समझ आ रहा होगा कि क्यों बार-बार हम इन ड्रग्स को बैन करने की बात कर रहे हैं। जो साइंटिफिक नेम है ये जस्ट आपकी थोड़ी जीके के लिए vulture का, वो है जिबस इंडिकस। ये जो vulture है ये नेटिव है इंडिया, पाकिस्तान और नेपाल का। हिली रीजन्स में ये ब्रीड करता है, अ, hilly regions of central and peninsular India. Population of 3 out of 9 Indian vulture species namely, जिनका नाम मैं आपको बता चुकी हूँ, जिनका पॉपुलेशन कम हो चुका है, वही चीज़ यहाँ पे रिपीट की गई है। और मेन आपको ये जहाँ यहाँ पे ब्लू कलर से जिसको हाईलाइट किया गया है याद रखना है, क्रिटिकली एंडेंजर्ड लिस्ट में ये है। अब इंडिया की बात करें तो ऑब्वियसली इंडिया भी इस पे वर्क कर रहा है। vulture एक्शन प्लान जो है वो ministry of environment forest and climate change ने लॉन्च किया था। vulture एक्शन प्लान 2025 ताकि Vultures को कंजर्व किया जाए। ये इंडिया में हुआ है, अभी तक हम Bangladesh में कीटोप्रोफेन के बैन की बात करें, बट डेफिनेटली इंडिया को भी यहाँ पे स्टेप्स जो है वो लेने होंगे और इस तरह के ड्रग्स जो हैं वो देखने होंगे जिससे vulture की पॉपुलेशन खतरे में हो सकती है। और ऑब्वियसली सर्वेज भी किए जाने चाहिए कि अभी क्या स्टेटस है vulture की पॉपुलेशन का। देखिए Vultures जैसे मैंने आपको बताया इतने इंपॉर्टेंट क्यों हैं, उनके लाइफस्टाइल की वजह से, क्योंकि वो स्क्वेंजर्स हैं, डेड बॉडीज़ पे फीड करते हैं, तो Vultures की रेप्यूटेशन अच्छी नहीं है, लेकिन उनकी यही बैड रेप्यूटेशन उनको एनवायरनमेंट के लिए, नेचर के लिए, सोसाइटी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनाती है। एनवायरनमेंट क्लीन कर रहे हैं तो अल्टीमेटली डेड एनिमल्स पे फीड करेंगे तो फ़ायदा क्या होगा, वो एरिया वहाँ से डेड बॉडीज़ ख़त्म होंगी एनिमल्स की, अदरवाइज़ कितनी गंदी स्मेल आएगी, ये फाउल स्मेल ख़त्म होगी और नेचर को क्लीन करेगा। तो इसलिए इसको नेचर्स क्लीन अप क्रू भी कहा जाता है। और ऑब्वियसली डिजीज़ेस भी इससे नहीं फैलेंगे, अदरवाइज जो डेड बॉडीज़ हैं उनकी वजह से बहुत डिजीज़ेस फैलती हैं, सॉइल पोल्यूट होता है, वाटर पोल्यूट होता है। तो ये इंपॉर्टेंस आपको याद रखना है Vultures का। तो यही था हमारा आज का डिस्कशन, जहाँ पे हमने मेन चीज़ पढ़ी कि कीटोप्रोफेन जो ड्रग है वो Bangladesh ने बैन किया है, क्यों बैन किया है, फिर vulture एक्शन प्लान क्या है, इंडिया ने क्या स्टेप्स लिए हैं, ओमान की हमने बात की, वो फर्स्ट कंट्री है पेनिनसुलर, अ, अरेबियन पेनिनसुला में जिसने इस ड्रग को बैन किया है। तो ये सब चीज़ें आपको याद रखनी है। और अगर आप studyiq का कोई भी कोर्स लेना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं, एडिशनल इन्फॉर्मेशन के लिए एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं, आपको सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाएगी। Thank you so much.